स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। यूएनएफ ट्रिपल सी के किस अधिवेशन के तहत तकनीकी तंत्र को लाया गया था? ए बाली सम्मेलन 2007, बी कानकुन सम्मेलन 2010, सी वार्सा सम्मेलन 2013, डी पेरिस सम्मेलन 2015। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी कानकुन सम्मेलन 2010। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। यूएनएफ ट्रिपल सी के कॉप 16 अर्थात कानकुन सम्मेलन 2010 में अपनाए गए समझौते के अनुसार तीन तंत्रों का उद्भव हुआ। तकनीकी तंत्र, कानकुन अनुकूलन फ्रेमवर्क, ग्रीन क्लाइमेट फंड। इस तंत्र के द्वारा प्रौद्योगिकी विकास एवं तकनीकी हस्तांतरण संबंधी कार्यों के क्रियान्वयन को बढ़ावा देना था ताकि जलवायु परिवर्तन के लिए शमन एवं अनुकूलन से संबंधित कार्रवाई को सहयोग मिल सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम यानी जीपीएस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, इसकी शुरुआत वर्ष 1973 में अमेरिकी रक्षा विभाग द्वारा की गई थी। दो, यह विशिष्ट आवृत्तियों पर उपग्रह प्रसारित रेडियो संकेतों के माध्यम से संचालित होता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम यानी जीपीएस। जीपीएस की शुरुआत वर्ष 1973 में अमेरिकी रक्षा विभाग द्वारा की गई थी। अतः कथन एक सही है। जीपीएस रिसीवर कुछ आवृत्तियों यानी 50 बिट्स पर सेकंड पर L1 और L2 आवृत्तियों पर उपग्रहों द्वारा प्रदान किए गए रेडियो संकेतों को प्राप्त करता है और उनका आकलन करता है। यह अंतरिक्ष के तीन डायमेंशन एवं समय के एक डायमेंशन में सटीक स्थान निर्धारण में मदद करता है। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में हैजा का अचानक प्रकोप देखा गया? A Bhind, B Chhatarpur, C Gwalior, D Jabalpur. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए भिंड। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में भिंड जिले के पूप कस्बे में सहसा हैजा संक्रमण से आमजनों में दहशत फैल गई, जिसके परिणाम स्वरूप कथित तौर पर तीन लोगों की मौत हो गई और कम से कम सत्तर लोग दूषित पानी पीने से बीमार पड़ गए। हैजा एक जलजनित बीमारी है जो मुख्य रूप से विब्रियो Cholera बैक्टीरिया स्ट्रेन O1 और O139 के कारण होती है, जो विश्व भर में एक बहुत बड़ी सार्वजनिक स्वास्थ्य चुनौती है। स्ट्रेन O1 प्रकोप का प्रमुख कारण है O139 की घटनाएं यदा कदा होती हैं और अधिकतर एशिया तक ही सीमित हैं।
यह आंत के संक्रमण के कारण होने वाली एक तीव्र दस्त रोग है। इसका संक्रमण प्राय हल्का या बिना लक्षणों वाला होता है, लेकिन कभी-कभी गंभीर हो सकता है। लक्षणों में अत्यधिक डायरिया, उल्टी या वमन, पैर में ऐंठन शामिल है। एक व्यक्ति हैजा के जीवाणु से दूषित जल पीने या भोजन खाने से हैजा से संक्रमित हो सकता है। यह बीमारी उन क्षेत्रों में तेजी से फैल सकती है जहां सीवेज और पेयजल का अपर्याप्त उपचार किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम यानी जीपीएस आधारित ट्रैकिंग प्रणाली की तैनाती की घोषणा की है? A Chhattisgarh, B Gujarat, C Madhya Pradesh, D कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए छत्तीसगढ़। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। अपनी आपूर्ति श्रृंखला को सुदृढ़ करने और दवाओं की सुचारू डिलीवरी की सुविधा के लिए Chhattisgarh medical services corporation limited ने ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम आधारित ट्रैकिंग सिस्टम की तैनाती की घोषणा की है। सीजीएमएससीएल राज्य में सरकारी स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए गुणवत्ता परीक्षण की गई दवाओं एवं चिकित्सा उपकरणों की खरीद तथा वितरण के लिए जिम्मेदार है। अगला प्रश्न है, भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? ए, यह भारत की सर्वोच्च लेखा परीक्षा संस्था है। बी, राष्ट्रपति CAG को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए जाने की समान प्रक्रिया द्वारा हटा सकता है। सी, भारत के राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षर और मुहर के तहत एक वारंट द्वारा उसकी नियुक्ति की जाती है। डी, उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, उपर्युक्त सभी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। संवैधानिक निकाय अनुच्छेद 148 भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के एक स्वतंत्र कार्यालय का प्रावधान करता है। यह भारत की सर्वोच्च लेखा परीक्षा संस्था है। जनता के धन का संरक्षक और केंद्र एवं राज्य दोनों स्तरों पर देश की संपूर्ण वित्तीय प्रणाली को नियंत्रित करता है। वित्तीय प्रशासन के क्षेत्र में संसद के प्रति कार्यपालिका की जवाबदेही CAG की लेखा परीक्षा रिपोर्टों के माध्यम से सुनिश्चित की जाती है। भारत के राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षर और मुहर के तहत एक वारंट द्वारा उसकी नियुक्ति की जाती है। छह वर्ष की अवधि या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो। राष्ट्रपति CAG को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए जाने की समान प्रक्रिया द्वारा हटा सकता है। वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण नहीं करता है। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में आसानी से फैलने वाले रोग क्या कहलाते हैं? ए संक्रामक रोग, बी गैर संक्रामक रोग, सी आनुवांशिक रोग, डी अपकर्षक रोग। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए संक्रामक रोग। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। संक्रामक रोग रोग जो किसी न किसी रोगजनित कारकों जैसे प्रोटोजोआ, कवक, जीवाणु, विषाणु इत्यादि के कारण होते हैं। संक्रामक रोगों में एक शरीर से अन्य शरीर में फैलने की क्षमता होती है, जैसे Malaria, टाइफाइड, चेचक, इन्फ्लुएंजा इत्यादि। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन Malaria के लिए संचारण कारक है? ए मादा एनोफिलीज मच्छर, बी नर एनोफिलीज मच्छर, सी क्यूलेक्स मच्छर, डी एडीज इजिप्टी मच्छर। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए मादा एनोफिलीज मच्छर। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Malaria एक मच्छर जनित रक्त रोग है जो प्लाज्मोडियम परजीवी के कारण होता है। यह मुख्य रूप से अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका और एशिया के उष्णकटिबंधीय एवं उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाया जाता है। इस रोग की रोकथाम एवं इलाज दोनों संभव है। इस परजीवी का प्रसार संक्रमित मादा एनाफिलीज मच्छरों के काटने से होता है। मानव शरीर में प्रवेश करने के बाद यकृत कोशिकाओं के भीतर इन परजीवियों की गुणात्मक वृद्धि होती है।
उसके बाद लाल रक्त कोशिकाओं को नष्ट कर देते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप आरबीसी की क्षति होती है। अगला प्रश्न है, अपस्फीति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? ए, अपस्फीति मुद्रास्फीति की दर में कमी को संदर्भित करती है, जिसका अर्थ है कीमतें अभी भी बढ़ रही हैं लेकिन पहले की तुलना में धीमी गति से। बी, अपस्फीति अवस्फीति से अलग है जो समग्र मूल्य स्तर में निरंतर कमी को संदर्भित करती है। सी, अवस्फीति की एक स्वस्थ दर आवश्यक है क्योंकि यह अर्थव्यवस्था को अत्यधिक प्रभावित होने से रोकती है। या डी, उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, उपर्युक्त सभी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। अपस्फीति मुद्रास्फीति की दर में कमी को संदर्भित करती है, जिसका अर्थ है कीमतें अभी भी बढ़ रही हैं लेकिन पहले की तुलना में धीमी गति से। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि अपस्फीति अवस्फीति से अलग है जो समग्र मूल्य स्तर में निरंतर कमी को संदर्भित करती है। अपस्फीति की एक स्वस्थ दर आवश्यक है क्योंकि यह अर्थव्यवस्था को अत्यधिक प्रभावित होने से रोकती है। कारण, अपस्फीति विभिन्न कारकों की वजह से हो सकती है, जैसे आर्थिक विकास या मांग में मंदी, सख्त मौद्रिक नीति या उच्च ब्याज दरें, राजकोषीय समेकन या कम सरकारी खर्च, मजबूत विनिमय दर। अगला प्रश्न है, Niti Aayog के उपाध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? ए प्रधानमंत्री, बी भारत का मुख्य न्यायाधीश, सी वित्त मंत्री, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए प्रधानमंत्री। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। योजना आयोग को 1 जनवरी 2015 को एक नए संस्थान Niti Aayog द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था, जिसमें सहकारी संघवाद की भावना को प्रतिध्वनित करते हुए अधिकतम शासन, न्यूनतम सरकार की परिकल्पना की परिकल्पना के लिए बॉटम अप दृष्टिकोण पर जोर दिया गया था। इसके दो हब हैं। टीम इंडिया हब राज्यों और केंद्र के बीच इंटरफेस का काम करता है। ज्ञान और नवोन्मेष हब Niti Aayog के थिंक टैंक की भांति कार्य करता है। संरचना, अध्यक्ष प्रधानमंत्री, उपाध्यक्ष प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त, संचालन परिषद, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल, क्षेत्रीय परिषद, विशिष्ट क्षेत्रीय मुद्दों को संबोधित करने के लिए प्रधानमंत्री या उसके द्वारा नामित व्यक्ति मुख्यमंत्रियों और उपराज्यपालों की बैठक की अध्यक्षता करता है। तदर्थ सदस्यता, अग्रणी अनुसंधान संस्थानों से बारी बारी से दो पदेन सदस्य, पदेन सदस्यता, प्रधानमंत्री द्वारा नामित केंद्रीय मंत्रिपरिषद के अधिकतम चार सदस्य, मुख्य कार्यकारी अधिकारी, भारत सरकार का सचिव, विशेष आमंत्रित, प्रधानमंत्री द्वारा नामित विभिन्न क्षेत्रों के विशेषज्ञ। तो चलिए अंत में देखते हैं आज का अभ्यास प्रश्न को। फाइलेरिया के लिए निम्नलिखित में से कौन सा रोगजनक उत्तरदायी है? ए कृमि, बी जीवाणु, सी विषाणु, डी प्रोटोजोआ। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।